हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं दिल्ली पुलिस, यानी कि दोस्तों ये दैनिक भास्कर के अकॉर्डिंग मैं बताने वाला हूँ आखिरकार दिल्ली पुलिस के अंदर भर्ती आने वाली है, जो इसके अंदर किस किस पे ये न्यूज है। ये दोस्तों आपको इसका ज्ञान होना चाहिए अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो। दोस्तों मैं एक बात बता दूं दोस्तों, अगर इसकी तैयारी कर रहे हैं तो करीबन इसके पंद्रह हज़ार पदों पर भर्ती होने वाली है। तो दोस्तों अभी तक ऐसा दिल्ली पुलिस ने कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया, पर दोस्तों इसका बड़ी जल्दी ऐसा मानना है कि कम से कम करीबन दस हज़ार से ऊपर तक भर्ती होने के चांसेस हैं। दोस्तों मैं पिछले कुछ वीडियो में भी लेके आया था, इसके सिलेबस के बारे में बात की थी मैंने, एग्जाम पैटर्न के बारे में बात की थी और ये इसके पद कितने होंगे ये भी मैंने बात की थी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, अगर कोई अभ्यर्थी छात्र परेशान है कि हमारी एज है हो चुकी, अब हम अप्लाई नहीं कर सकते, तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। एक इस बार गत वर्ष भर्ती निकली थी, उसके अंदर दिल्ली पुलिस ने ये घोषित किया था कि ये अब चार साल और बढ़ा दी गई है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों जिसकी एज हो चुकी है, जो अप्लाई नहीं कर पा रहे थे वो भी अब अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ये देखते हैं आखिरकार ये दैनिक भास्कर के अकॉर्डिंग आखिरकार इसके एज कितनी तक बढ़ा दी गई है और ये क्या आप जिनकी एज हो चुकी है क्या वो एससी और एसटी कैटेगरी के अलावा जनरल ओबीसी कैटेगरी भी अप्लाई कर सकती है क्या। दोस्तों इसके ऊपर काफ़ी विस्तार से जानने की कोशिश करेंगे। उससे पहले मैं बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन बटन को भी दबाएं, ताकि दोस्तों आप हर एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन के साथ हमेशा अपडेट रहेंगे। तो दोस्तों हम बात कर रहे थे दिल्ली पुलिस सिपाहियों के बारे में। पहले सिपाही पद की भर्ती के लिए 18 से 21 साल की उम्र युवाओं को मौका दिया जाता था, यानी कि दोस्तों आपको पता होना चाहिए था कि दो अट्ठारह से इक्कीस साल के युवाओं का अप्लाई किया जाता था और जो गत वर्ष परीक्षा में ऐसा हुआ था। और नए नियम अगले भर्ती में लागू होंगे, यानी कि 2019 की भर्ती हो रही है उसमें ये नियम लागू किए जाएंगे। जो देखते हैं आखिरकार क्या नियम लागू किया जाता है। अगर आप दिल्ली पुलिस में भर्ती होना चाहते हैं तो नए नियमों की ज़रूरत समझ ले। सिपाही के पद पर भर्ती होने वाले आपकी उम्र निकल गई है तो दिल्ली पुलिस ने नई भर्ती नियमों के संशोधन संशोधन के आपको चार साल का मौका दिया है। अब सिपाही के पद पर भर्ती के लिए नई उम्र सीमा 18 से 25 वर्ष कर दी गई है। तो दोस्तों इसमें यही महत्वपूर्ण बात थी कि अगर ये अब जिसका पहले मौका नहीं दे पाते थे, यानी कि हमारी एज हो चुकी है, हम अप्लाई नहीं कर पा रहे, हम दिल्ली पुलिस में कैसे कर पाएंगे, तो दोस्तों इसमें अब आपके लिए मौका है, आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि चार साल का मौका बढ़ चुका है। इससे पहले सिपाही पद भर्ती इक्कीस अट्ठारह से इक्कीस साल के युवाओं को मौका मिलता था। अब नए नियम अधिसूचना दिल्ली सरकार विशेष गृह सचिव अमिताभ कुंद के ने जारी किया कि अगली भर्ती में लागू होगी नियमों के बदलाव के में भी ये कहा है कि ग्रुप सी और ग्रुप डी के पदों पर एसआई और एजुकेशनिस्ट को छोड़कर सभी विभागों में सीधी भर्ती होने के चांसेज हैं और पाँच साल की छूट भी दी जाएगी। तो दोस्तों ये गत वर्ष की भर्ती आई थी, उसमें ये नोटिस आया था कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों आपके लिए ये बड़ी बात होगी। तो अगर आप अभी भी सो निराश हो रहे हो तो दोस्तों अभी ये सुनहरा मौका है, आप अप्लाई कर सकते हैं, आप तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही बताने वाला था, ताकि दोस्तों आप अगर तैयारी कर रहे हैं तो आपको इतना होना ज़रूरी है। और मैं एक बात बता दूं फिर फिर से दोस्तों, इसकी जल्दी ही भर्ती आने वाली है और ये भी कह सकते हैं कि जून जुलाई तक इसकी भर्ती होने के चांसेज है और काफ़ी बड़ी भर्ती आएगी। धन्यवाद दोस्तों, एक और वीडियो फिर से लेके आऊँगा, आप तैयारी करते रहे और निराश ना हो। Thank you, धन्यवाद।